जय माता दी दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? यह बताने के लिए कमेंट में जय माता दी जरूर लिखें। माता रानी सबका कल्याण करेंगी। दोस्तों, साल 2021 समाप्ति की ओर है और साल 2022 दस्तक देने वाला है। तो आज अपने इस वीडियो के माध्यम से हम आप लोग को बताएंगे कि साल 2022 में कितने सूर्य ग्रहण लगेंगे, सूर्य ग्रहण लगने का सही समय क्या होगा, साथ ही साथ बताएंगे कि यह सूर्य ग्रहण कहां-कहां दिखाई देगा, किन-किन देशों में दिखाई देगा। साल 2022 में लगने वाले सूर्य ग्रहण से जुड़ी संपूर्ण जानकारी आज इस वीडियो के माध्यम से देंगे। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है, अगर अभी तक आपने मेरे इस gharelu khabar चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करेंगे। वीडियो पसंद आएगा वीडियो को लाइक करेंगे और जितना ज़्यादा से ज़्यादा हो सके मेरे इस वीडियो को शेयर करेंगे। सबसे पहले आपको बता दें कि साल 2022 में कुल चार ग्रहण लगने का योग बना है, जिसमें से दो सूर्य ग्रहण और दो चंद्र ग्रहण लगने का संयोग है। ज्योतिष शास्त्र में सूर्य ग्रहण और चंद्र ग्रहण की घटनाओं को बेहद महत्वपूर्ण माना गया है। ज्योतिष शास्त्र में सूर्य को आत्मा का कारक तो चंद्रमा को मन और माता का कारक माना गया है। ये दोनों ही ग्रह मनुष्य को बेहद प्रभावित करते हैं, इसलिए ग्रहण के दौरान कुछ विशेष बातों का ध्यान रखना आवश्यक होता है। खासकर इस अवधि में सूतक काल का विचार किया जाता है। ग्रहण का सूतक काल लगने से खाने पकाने, पूजा पाठ के अलावा अन्य प्रकार के शुभ कार्यों पर रोक लग जाती है। मान्यता के अनुसार सूतक नियमों का पालन तभी किया जाता है जब पूर्ण ग्रहण की स्थिति बने। आपको बता दें कि सूर्य ग्रहण के 12 घंटे पहले सूतक काल प्रारंभ हो जाता है। चलिए अब जानते हैं साल 2022 में लगने वाले सूर्य ग्रहण के बारे में। बात करें साल का पहला सूर्य ग्रहण तो 30 अप्रैल 2022 को साल का पहला सूर्य ग्रहण लगेगा। यह आंशिक सूर्य ग्रहण होगा जो कि वृषभ राशि में लगेगा। सूर्य ग्रहण दोपहर बारह बजकर पंद्रह मिनट से लेकर संध्या समय में चार बजकर सात मिनट तक रहेगा। साल का पहला सूर्य ग्रहण दक्षिण और वेस्ट साउथ अमेरिका, प्रशांत महासागर, अटलांटिक और अंटार्कटिका महासागर जैसे क्षेत्रों में दिखाई देगा। आंशिक होने के कारण भारत में इस सूर्य ग्रहण का प्रभाव नहीं पड़ेगा। बात करें साल 2022 में लगने वाले दूसरे सूर्य ग्रहण की तो साल 2022 का दूसरा सूर्य ग्रहण 25 अक्टूबर 2022 को लगेगा। ज्योतिष गणना के अनुसार यह भी आंशिक सूर्य ग्रहण होगा। दूसरा सूर्य ग्रहण Europe, South West Asia, North East Africa और अटलांटिक महासागर में देखा जा सकेगा। भारतीय समय के अनुसार दूसरा सूर्य ग्रहण संध्या समय में चार बजकर उनतीस मिनट से लेकर पाँच बजकर बयालीस मिनट तक रहेगा। भारत में इस आंशिक सूर्य ग्रहण का सूतक काल मान्य नहीं होगा। ग्रहण काल में कैंची, सुई, चाकू या धारदार चीज़ों का इस्तेमाल ना करें।
ग्रहण काल में स्नान ना करें। ग्रहण समाप्ति के बाद स्नान अवश्य करें। ग्रहण को खुली आंखों से ना देखें। ग्रहण काल के दौरान गुरु प्रदत्त मंत्र का जाप करते रहना चाहिए। साथ ही साथ गर्भवती महिलाओं को पूरे ग्रहण के दौरान अपने पास एक पानी वाला नारियल अवश्य रखना चाहिए। ग्रहण शुरू होने से पहले खुद को शुद्ध कर ले। ग्रहण शुरू होने से पहले स्नान आदि कर लेना शुभ होता है। ग्रहण समाप्त होने के बाद घर में गंगाजल का छिड़काव अवश्य करें। ग्रहण खत्म होने के बाद एक बार फिर अवश्य स्नान करना चाहिए। कहते हैं कि ऐसे करने से शुभ फलों की प्राप्ति होती है। ग्रहण काल के दौरान खाने पीने की चीज़ों में तुलसी का पत्ता अवश्य डाल लेना है। इस दौरान ना तो नाखून काटना है, ना ही बालों में कंघी करना है, ना ही मंजन एवं दातुन करना है। ग्रहण काल के समय सोना भी नहीं चाहिए। उम्मीद करती हूँ कि आज की जानकारी आपको पसंद आई होगी। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक्स।